Hello everyone So, पिछले वीडियो के अंदर हमने देखा था कि जो हमारे पास Javascript कोड है हम उस Javascript को को कहा कहा पर प्लेस कर सकते हैं यानि कि Javascript कोड की location क्या होगी जहां पर मैंने आपको बताया था कि Javascript के code को हम थीन locations पर प्लेस कर सकते हैं Number 1, In the head section of a document That is the HTML document Number 2, In the body section of the HTML document And Number 3, मैंने आपको बताया था कि हम उस code को उस HTML document के अलावा एक new file create करके यानि एक separate file की form में भी हम उसको save कर सकते हैं और उस HTML document के अंदर हम उस code को फिर embed करेंगे Embed करने के बाद, embed का मतलब क्या है कि हम एक source file से उसको link करेंगे और उसके बाद हम उस code को use कर सकते हैं तो हमने तीन तरीके से देखा था कि एक इस तरीके से हम किसी भी document को link कर सकते हैं अब इस video के अंदर हमारा aim यह है कि जब भी हम output को represent करना चाहते हैं Java script के अंदर तो output को represent करने के लिए हमारे पास कौन-कौन से methods या फिर functions available है यानि कि अगर आपने लेडर से कुछ किसी तरह की कोई calculations को perform किया और calculations को perform करने के बाद जो भी result आया अब हम चाहते हैं कि उस result को किस तरीके से display किया जाए तो यह हमारे पास aim है इस वीडियो को study करने का ठीक है तो चली आगे बढ़ते हैं अब जो JavaScript है उसके अंदर हमें output को represent करना है अब output को represent करने के लिए basically हमारे पास चार तरीके हैं पहला write into an HTML element using inner HTML अब inner HTML का aim यह है कि जो भी आपके पास HTML का element है चाहें वो आपका table format हो या फिर assume करो वो आपके पास एक board एक HTML का element है slash board उसी तरीके से हमारे पास italic HTML का element है उसी तरीके से हमारे पास paragraph एक HTML का element है तो इस तरीके से कुछ HTML जो elements है हम किसी भी HTML element के अंदर जो भी हम represent करना चाहते हैं उसको embed कर सकते हैं तो उसके लिए जो function हम use करते हैं उसको बोलते है innerHTML दूसरा हम output को represent कर सकते हैं with the help of document.write function तो एक function है जो javascript के अंदर already inbuilt है यानि कि available है innerHTML भी javascript में already available है उसके अलावा हम एक alert box भी एक user को represent कर सकते हैं जिसके लिए window.alert function का हम लोग use करेंगे और उसके अलावा हम एक browser के console के अंदर भी हम write कर सकते हैं इसको console.log कहते हैं और generally यह जो console है यह हम debugging के लिए use करते हैं यानि कि जब आप testing कर रहे होते हैं किसी website को या फिर किसी function के जब testing करते हैं for debugging purposes हम console.log function का use करते हैं तो इस वीडियो के अंदर सबसे पहले हम इन सबको एक एक करके चेक करते हैं कि इन चारो तरीके से हम किसी output को कैसे represent किया जा सकते हैं यानि हम कैसे किसी output को represent करेंगे तो जो पहला आपका function है वो है आपके पास using innerHTML अब यह जो using innerHTML है यह किसी भी HTML tag को लेगा और tag को कैसे identify करेगा with the help of an ID यानि किसी भी tag की हमेशा कुछ ID होगी जैसे कि आपके पास एक paragraph एक tag है तो हमारे पास एक opening paragraph है तो paragraph के अंदर हम एक ID बना सकते हैं लेटर से ID का नाम है यहां पर हीमू ठीक है और फिर हम इसके अंदर कुछ भी elements या कुछ भी dot work को लिखें और slash हमारे पास P आ जाएगा तो यह हमारे पास एक HTML tag है उसी दरीके से हमारे पास एक table एक HTML tag है आप किसी table के लिए ID define कर सकते हो ऐसी हमारे पास div एक HTML tag है तो basically हमारे पास जो भी HTML tag है उनके साथ हम कुछ IDs को assign कर सकते हैं और फिर उस particular tag को जहां पर वो tag use किया गया है हम उस tag के अंदर जो content है उस content को change कर सकते हैं पहले तो आपको उस tag का reference देना पड़ेगा यहनि कि आप पहले उस tag को access करेंगे और उस tag के अंदर जो भी हमारे पास content है उसको आप change करेंगे तो यहां पहले लिखा है to access an HTML element javascript can use a document.getElementById method तो एक method अलड़ी available है and the id attribute defines the HTML element and the inner property defines the HTML content तो id से हमें बताच लिए कि element की हम लोग बात कर रहे हैं जैसे कि यहां पर हम paragraph की हम बात कर रहे हैं और उसका जो content है हम उसको inner HTML के से हम उसको use करते हैं ठीक है इस वीडियो के अंदर पास हमें इन चार चीज़ों को समझना है कि हम लोग कैसे display कर सकते हैं बाके चीज़े के उपर आप जाता focus नहीं भी करेंगे तबी चलेगा अब जैसे कि सबसे पहला example है यहां पर हमने एक HTML का document लिया है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं complete जो है एक HTML का document है अब इस HTML के document के अंदर हमने पहले h2 heading को use किया तो जो h2 heading है वो यहां पर represent कर रहा है फिर हमार पास एक paragraph है अब देखो ना तो इस h2 heading के साथ कोई ID assigned है ना ही इस paragraph के साथ कोई ID assigned है HTML elements है तो जो second paragraph है वो यहां पर इस text को represent कर रहा है अब जो हमार पास paragraph है हमने लिखा PID is equal to demo तो यह जो paragraph है इस paragraph के अंदर हमने कोई भी content assigned नहीं किया है अब जब इस document को हम execute करेंगे तो इस script execute होगी script में क्या कर रहे है हम लोग document.getElementById यानि कि ऐसा element लो पूरे document में पूरे document में हम search करेंगे starting से enter ऐसा element लो जिसकी ID है demo so demo अगर पूरे document में एक से ज़्यादा बार repeat कर रहा है तो जहां पर भी demo होगा आपके पास I mean ऐसा जो भी element जहां पर demo जिसकी ID होगी पूरे document में हम उसको लेंगे और उसका एक है innerHTML एक जो function है function हमारा getElementById और उसका एक attribute है innerHTML so innerHTML की help से इसके अंदर जो भी content है हम उस content को change कर देंगे with the 5 plus 6 का जो भी result आएगा उससे है 5 plus 6 का होता हमारे पास 11 तो इसका जो भी content है हम content को 11 से change कर देंगे तो यह पहला तरीका है जिसमें innerHTML tag से हम लोग use करते हैं और यह सबसे common way है इसी way से हम लोग जितने भी HTML tags है उनके content को change कर सकते हैं और इसी तरीके से हम सबसे preferable method भी यह है क्योंकि इसी तरीके से हम लोग output को represent करते हैं अब जो next function आपके पास available है document.write है हम उस document.write function के help से हम document के अंदर कुछ data को represent कर सकते हैं जैसे एक webpage है आपके पास इस webpage के अंदर हमारे पास h2 heading है फिर हमारे पास एक paragraph है फिर हमारे पास second paragraph है और उसके बाद हमने एक script को use किया है जहाँ पर document.write के अंदर हमने कुछ numbers को लिखा है 5 plus 6 का जो result है that is 11 इसको एक पर समझ लेते हैं देखो यह जो h2 document है जो h2 heading है वो यहाँ पर represent हो रही है आपके पास फिर आपके पास जो paragraph tag है वो यहाँ paragraph represent हो रहा है और जो second paragraph है this is your second paragraph अभी second paragraph के अंदर हमने लिखा है script document.write तो जो भी result होगा वो result यहाँ पर आपको show कर रहा है अब अब जब भी एक HTML document के load होने के बादे को यहाँ पर क्या है कि जैसे ही जब यह HTML document load हो रहा था during that time इसका output यहाँ पर represent हुआ which is 11 अब एक document अगर load हो चुका है load होने के बाद अगर हम किसी method से document.write function को call करेंगे तो पूरा का परा जो document है पूरे document है जो भी content है मुसको delete करेंगे वो content सारा delete हो जाएगा और उसके बास इसका जो भी result है वह वहाँ पर show होगा एक example से मैं आपको represent करता हूँ जैसे कि यहाँ पर आप चेक कर रहे हैं हमारे document.write javascript का जो code है उसको use किया है अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जब हमने इस web page को खोला तो पूरा का पूरा web page एक साथ load हो गया अब जब यह load हो चुका है load होने के बाद अगर मैं इस try it button पे क्लिक करूँगा तो इस page के जो भी content है every content will be deleted और उसके जगह पर सिर्फ जो result है यहाँ पर वही result represent होगा तो आपके बास document.write function इसको बड़े ध्यान से आप use कीजेगा because अगर आप document.write function को use करते हैं after the entire web page is loaded अगर उसके बाद आप document.write function को call करेंगे तो उससे आपके पास जो भी web page के अंदर document written था I mean जो भी tags written थे या फिर जो भी content था हो सब कुछ clear हो जाएगा clear होने के बाद इसके अंदर जो भी result हम represent करना चाहते हैं सिर्फ वो ही result represent होगा अब उसके बाद हमारे पास generally it is recommended कि हमारे पास document.write function को आप सिर्फ testing purpose के लिए use करें but that is all dependent होनी हो आप किस तरह से क्या represent करना चाहते हैं यह सब उसके अपर ही dependent है but यह recommendation है कि document.write function को हम सिर्फ testing purposes के लिए ही use करें अब next हमारे पास एक method आता है window.alert generally जो window.alert है वो किसी तरह के dialogue box को alert box को represent करने के लिए यूज होता है आपने काफी जगह पर check भी किया होगा यहां पर हमारे पास सबसे बहले हमने h2 heading करी है फिर हमारे पास paragraph है और फिर हमने window.alert के उपर एक script यूज की है अभी window.alert एक pop-up dialogue create करेगा और उस pop-up dialogue की help से आप जो भी result यहां से represent करना चाहते हैं वो content यहां पर show होगा और हमारे पास एक ok बटन होगा अब जैसे ही आप इस ok बटन के उपर click करते हैं तो click करने के बाद हमारा जो page है वो web page इस तरीके से represent हो जाएगा तो जो alert box है जब भी आप web page को load करेंगे during loading the content of the web page window.alert function की help से हम किसी pop-up box यानकि pop-up dialogue box को represent कर सकते हैं I hope आपको यह समझ आया होगा next आपके पास है console.log अब जनरली यह console.log है इसको हम use कर दे for debugging यानकि जब आप किसी web page की development कर रहे हैं या फिजब किसी web page को बना रहे हैं during that time आपको अगर यह check करना है कि किसी variable का data क्या stored है अब यहां पर आप चेक कर सकते हैं हमारे पास एक h2 document एक document है जहां पर h2 heading है फिर आपके पास एक paragraph है और हमने फिर console.log का use किया है अब जैसे आप इस web page को load करेंगे ठीक है तो इस web page को आपने load किया तो web page जो है वो इस तरीके से represent होगा अब इस web page को आप यहां पर f12 दबाएंगे f12 एक shortcut की आपको मिल जाएगा windows और mac के अंदर भी windows में आप जाएंगे तो आपको f12 key मिल जाएगा depend on your keyboard उसे तरीके से mac के अंदर हमें function plus f12 दबाना होगा तो उसे हमारे पास f12 key अगर आप click करेंगे तो after click क्लिक होने से हमारे पास एक console window इस तरीके से open हो जाएगे जो console window है वो इसका पूरा code represent करता है अब इस code के अंदर जो भी हमारे पास elements है वो सभी elements यहां पर represent होंगे उसके अलावा जो हमारे पास css file है यानिकि जो styles हमने use के हों सभी css files यहां पर represent हो रही है और यहां पर आप check करोगे तो हमारे पास एक tab है जिसका नाम है console अगर आप इस console पर click करोगे तो हमारे पास इस तरीके से एक console मिल जाएगा अब जैसे ही आप यहां पर इस page को run करते है यानिकि जैसे page को open करेंगे तो आपका जो output है जो भी उसका output था हो यहां पर दिख जाएगा अब यह जो output है यह basically developer purposes cleaning के developer ही इसको use करता है इसको कोई भी जो आपके पास end user है वो हम end user इसको use नहीं करता तो यह चार major methods है जो आपके पास हम html documents में javascript के help से content को display करने के लिए use होते हैं तो पहला method आपके पास inner html दूसरा है document.write तीसरा है window.alert अंच होता है console.log अब इसके उपर एक previous question भी आ चुका है जहांबनोंने window.alert के उपर question आया था इस PGT examination में यह वाला question 2016 के question paper में आया था उसी तरीके से same question जो है वो आपके पास UGC net में भी आ चुका है तो UGC net के अंदर भी उन्होंने यही पूछा था कि जो window.alert है कि आप किसी javascript की help से किसी alert box को कैसे represent करेंगे इसके उपर question अलड़ी पूछा जा चुका है तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास चार तरीके हैं पहला है inner HTML दूसरा है document.write तीसरा है window.alert चौता है console.log तो इस चीज़ का आप note बना सकते हैं अपनी notebook के अंदर ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं